सशिकाल नमस्कारत आप दोस्तों मैं हात ओड आपना गुर्विंदर सिंग तुसी देख रहे हो बाजवायन संदू व्लॉग बहुत इंपॉर्टन व्लॉग है अजदा अजदे व्लॉग दे वेच प्रोसेसिंग ताइम नू लेके गल करनी है कैनेडा दे कि आफ्टर बायोम पाउस ओपन वर्ग परमट नू लेके इने दिनी बहुत सारे क्वेस्चेंस रहे हैं खास करके प्रोसेसिंग टाइम नू लेके उनना बारे डिसकेशन करांगे विस्टर ते टूरिस्ट विजा नू किनना समा लाग रहा है प्रैक्टिकली ते कैनेडा डॉट सीय दे लिडियो दे जड़ी है ओ करांगे स्टडी परमट दी वी गल करांगे किना प्रोसेसिंग टाइम स्टडी परमट देली कैनेडा लेरे आए इंडिया देनाल नाल पाकस्तान दुबई बहरीन दी वी गल करांगे ते कंपैरिजन करांगे कि जिमें आपा थर्ड कंट्री तो लगाने है ता ओसदा तो अड़ी प्रोसेसिंग टाइम दे उत्ते किना इंपैक्ट पैसाकता है चैनलों सस्क्राइब कर लो वात तो वात शेयर करो क्योंकि तो अड़ा अपना इंडिपेंडेंट प्लेटफोर्म है असी किसे तरह दी वीजा फाइलिंग नी कर दे मक्सद दुन्दा तो अड़े तक सही अथेंटिक ते रियल इंफॉर्मेशन पहुंचा होना किसे वी तरह दा प्रमोशनल कंटेंट असी त्यार नहीं कर दे केप्स नोट आपनी प्रोफाइल त्यार करवाना चान दे ता वेलकम है असी वीजा फाइलिंग नी कर दे इस करके कॉल ना करया करो वीडियो शुरू कर लाने हैं सब तो पहला आपा दस देने की कैनेडा.ca दे हिसाब दे नाल प्रोसेसिंग टाइम की चाल रहा है आफ्टर बायोमेट्रिक ते उस तो बाल प्रैक्टिकली रिजल्ट किस तरीक के नाल आ रहे हैं वन बाई वन गल करांगे सब त स्टडी परमर्ण दा गलोबली प्रोसेसिंग टाइम हुंदा है ते जेकर SDS केस दी गल किती जावे ता SDS केस दे वेच क्या जानदा ओफिशली है कि वी देन दे वेच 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 रिजल्ट जेडा ओ आ जावेगा पर जेकर कैनेडा.ca ते जाकर स्टडी परमर्ण दा गल बहुत स्पीड नाल आ रहा है ने एक मीन दे वेच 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 मोस्टली रिजल्ट जड़े ओ आ जान देने किसे किसे केस दे वेच वन मन तो ज्यादा टाइम लाग रहा है इवन कि विदिन 15 डेज दे वेच वी बहुत सारे रिजल्ट जड़े या तकरीबन 30 परसंट दे वेच आ जान देने ते 50 परसंट तो भी ज्यादा रिजल्ट 60 परसंट कह सकते हो तुसी कि विदिन 30 डेज आ रहा है ते उस्तो ज्यादा यानि कि 40 परसंट या 55 परसंट जहे केस ने जिननन उस्तों वद समाला करेया उस्तो लामा गल कर देया विस्टर वीजा दी जकर विस्टर वीजा दी गल किती जावे ते प्रोसेसिं टाइम कैनडा.ca दे हिसाब देना थर्टी वन डेज दा है ए इंडिया तो टाइम थर्टी वन डेज दा है पाकस्तान दी गल कर लिए ता 62 डेज दा है दुबई दी गल करिये ता 101 दिन दा है बहरीन दी गल करिये ते 114 यानि कि बहरीन तो इनना समा लाग रहा है विस्टर केस वास्ते हुन विस्टर केस दा जेकर प्रैक्टिकली जानने आता इंडिया दे वेच बहुत वड़ी गिंती दे वेच रिजल्ट जड़े हो विदिन 30 डेज आ जान दे लागपक 70% रिजल्ट जड़े है वो विदिन 30 30 डेज आ जान दे है ती परसंट रिजल्ट हो जड़े है जड़े ती देन तो वद समाल लाए रहे है जेकर आपा आफ्टर बायोमेट्रिक गल करिए तो उस तो लावा सेम कंडिशन जड़ी हो पाकस्तान ते लागू हुन दे है कि पाकस्तान दे वे मोस्ली रिजल्ट जड बनन तो बाद कॉल सांदिया ने उना दी गिंती बहुत काट हुन दी है ते जड़ी ओ काट गिंती है उदे वेचे सब तो जड़ी वड़ी का ले हुन दी है कि मोस्ली रिजल्ट जड़िया ओ विधिन टू मन्थ आए हुन दी है वैसे भी प्रोसेसिंग टाइम होना 62 डेज दा दिता हुया पर उते प्रोसेसिंग टाइम थोड़ा वाद लग जानदा है कई कैसे दे वेचे उस्तो बाद दुबाई ते बहरीन उत्थों कई केसे जड़े है ओ विधिन 20 डेज 30 डेज दे वेचे जानदे पर मोस्ली केसे ज समा जड़ा सोरी 13 वीग दा समा जड़ा ओं कैनाडा डौट सी ये दे उत्ते देता हुया है पर मोस्ली रिजल्ट जड़े है ओ हुन थोड़ा ज्या लेट हो रहने एक महीने तो पहला किसे किसे दा ही वीजा जड़ावा ओ खास करके वर्क परमर्दे केस दे वेच आ रहा है अप्लिकेंट नों लग दा किसी बैकलॉग दा पार बन गे पर 13 वीग दी डिकलेरेशन जड़ी है ओ खोद अमबैसी दे रही है एदा मतलब है कि तकरीबन साटे तेने चार महीने सानू वेट करना चाहिदा है ऐस तो पहला जड़ाव सानू जल्दबाजी नी करनी चाहिद करना चाहिदा है जड़ो साटा कैनेडा.ca दे हिसाब नाल जड़ी ऑफीशली नाउसमेंट है उदे हिसाब नाल जएक टाइम जड़ाओ टाप गया है या वद गया है सपाउस ओपन वर्क परमर्दी गाल जड़ी कर लिए क्योंकि ये थों डिपलोमेटिक वड़े चेंजेस होए ने ते सब तो बड़ा इंपक्ट जड़ा हो सपाउस ओपन वर्क परमर्दी फाइल चेक हुंदी एक खुंदी है जड़ा तो अड़ा स्पाउस कैनेडा वेच दुज़ा हुंदा है कि जिसनों तुसी बुला आ रहे हो हुँद दोवा केसेस दे वेच की है कि तो अड़िगा फाइल चेक हुंदी हाने सो उननू टाइम लग जड़ा है तो इस करके स्पाउस ओपन वर्क परमर्दी वेच पहला ननो टाइम ज्यादा लग रहा है जगर पहला दे नाड़ आपां कंपैरिजन करिये तो उस्तों बाद गल कर लेने या पाकस्तान दी पाकस्तान दे विच अठाई वीग दा समा दितता हुया कैनरा डौट सी ये दे हिसाब नाड फिप्टी थ्री डेज दा समा जड़ा दुबई तो दितता हुया ते बहरीन तो उन केसेज जड़े आओ बहुत कह साकते हैं कि 50% केसेज जड़े आओ इने टाइम दे विच आएंदे 50% केसेज उन दे जड़े ये इस तो वद समा जड़ा है ओ लेलेन दे ए क्लोज वर्क परमर दे केस देंगे चवी उस तो बाद गाल जेकर सुपर वीजा दी गाल किती जाव वो तुसी काउंट कर सकते हो जेकर कोई रिफ्यूजल तो वाद फाइल लगा रहा है तो उससे देन तो जड़े टोड़े बायोमेटरिक अपडेट हो जान्द है उदो तो तो अड़ा प्रोसेसिंग टाइम काउंट होना शुरू हो जान्द है सुम्मित करता है कि इस दे व्लॉग दे विच तो नो बहुत यूसफुल इंफॉर्मेशन तो नो मिली होएगी खास करके तो अड़े प्रोसेसिंग टाइम नो लेके बट प्रोसेसिंग टाइम टो बात जो कैनेडा.ca ते दित्ता हुए उस तो पहला ज्यादा वाफ़ामरेज नहीं करने चाहिए एवन की नहीं करने चाहिए खास करके प्रोसेसिंग टाइम नो लेके उम्मीद करदें व्लोग पिसांद होएगा चनलो सस्क्राइब करो ते वात्तो वाज शेर करोई तो अड़ा अपना इंडिपेंडेंडेंट प्लेटफोर्म है सी किसे तरांदी वीजा फैलिंग नहीं कर दे मकसद उन्दा तो अड़े तक सही एथेंटिक ते रियल इंफोर करेंडेंट त्यार ना करीं हो इस तरांदी अप्डेटली बने रहो बाजवन संदू व्लोक्स देना थैंक यू